साश्रीकाल जी सारे अनू, सारे अनू पहला मेरी वलो तॉनू साश्रीकाल केवे हो सारे उमीद करतीयां हेल्दी होंगे आज अपाने चेप्टर नंबर जो 13 है अपना उसनों कांटिन्यू करना है यह अपना चेप्टर नंबर 13 चाल रहे है विच इस स्टेट लाइन जिस डिएविछ अपा सर्कलनू कवर का रहे रही है सि प्रेविस क्लास डिएविछ तुसे देख्छा होना के सर्कल देड़ेगा काफी जा तुसे सिख्छा आज आज आफाई डिएविछ कांटीन्यू कर देज तूं एक लासेस पार्टिकुलर ही है यह ने मास्टर कैड़ दे वास्ते हैं मास्टर कैड़ जडे भी स्टुडेंट्स प्रपल्ली त्यारी करना चांदने विख वारी चैनल ते विजट करना प्राणियें क्लासेस दे विछ सारा A-to-Z स्लेबस अवेलिबल है गया नहें ख्लासे से विच वाण बीच आपने चै काड़ियें नहीं चांदने लिए हैं तब तत रहाल कुछ कुछ जंग है कोसिछ धीर नंचñने जलदी पती द्वार्रा लाइबती आई ते एपने चैंड फटीन एक रिक्वेस्ट है, मैक्सिमम शेयर कर दियो, प्लेलिस्ट में तो अर्डिनल अल्रेडी शेयर किती हुई है, जिदे विच पूरा स्लेबस फॉम चैप्टो वान, ते केडिये बुक्स तुसी लायने, केड़ा कुछ लायने, सारा कुछ नहानों मिल जेगा, ठीक है, ता फे विच नुचल से नहार बालष बालष रिक्वीचल लायने, उनरी आप पना प्रृणीस, विच अगे सिके पूरा स्पाइन काशना, हो जेख milli मिल राड्यो का मिलं ही हुम ची नहार बालष देंग मिलॉल थना घ। सॉनीयर क फबाल अर्ठी के श अंत्तव सारा कूछ फाब ह वापने करना है उनना दा पॉइंट ओफ कॉंटक्ट करना है I will repeat it again, कि उनना दा पॉइंट ओफ कॉंटक्ट करना है तो यहीं जड़ा point of contact है वो आपने find करना हूंद है वो किमे find करना है वो आपा होने देवेच्छ सिखांगे तो अगला topic ही है coordinates of coordinates of point of contact नो केड़े दो point केड़े contact देविच काट रहें आपा circles से of two circles clear जिड़े दो circles जा point of contact now the thing is केड़े केड़े conditions बांदिया ने पहला आपा conditions नू देख ला है ने केड़े-केड़े possibilities बांदिया ने दो circles एक point ते टच कारें तो तो उसे कहोंगे मैं हो सकद है दो circles ने और दोनो circles बारो एक point देपर टच का रहें ने जेवह हुआ है जी दो इक प्खान और ऑर टच खाहरे ने मुझा हो सगोल जो सकदा है दो सर्कल्स आंदर एकपो पॉंट देपर टच काहरेने क्योंकि एकपोइट टच तरह दो ही पोसिलियल्टिस गहां जन ही जा बारो होसगद यह मेरा center 1 है, यह मेरा center 2 है, मतलब यह परली चर्कल दा center si, यह तोसरी चर्कल दा एडिए Caesar 1 होएगा और आद वेरी क्लिर के मिलेको αडिएस 2 होएगा, मतलब सेकंग रेडियस कोई गैटी सेकंग रेडिेस हो गया तो नों को मैं तो लिएटींटी कि अधया रेडियस कता ने हपाणु पता कि मैं लगवागा भिकल टना स्ट मारा इस कीड़ा लगा घाफ शोगवडर की होएens कि R1 X2 R2 X1 divided by R1 plus R2 I thought ए किसे ना किसे फोर्मुले दी तो हानू याद भी दवारया होना It is totally like section formula तो जड़ा section formula होन दो बिलकुल सेम इस तरिक्के दा होन दे बास वोदे विच R1 R2 दी जगा ते अपने को ratio होन दी है देखो किना similar है किना easy है एथे की है प्लस कोदो जड़ा तो हार्डे को ये वली condition बानरी है center दा distance जो है that is equals to the radius 1 और radius 2 दा addition clear है now the thing is मैं अगर second possibility होवे ओधो एक circle बानरी आते दूसरा circle उसते बिलकुल अंदर है दूसरा circle अंदर है ये मेलकुल point of contact है जो मैंने find out करने हूँ देखो एक मेलकुल c1 है एक मेलकुल c2 है हूँ एथे मेन इस चीज़ दा clearly पता है कि जड़ा मेरा distance है c1 c2 दा that is not equals to r1 plus r2 simple ता हूँ इस case देवे चा formula मेलकुल same लगेगा that is r1 x2 but plus दी जगा ते की हो जूगा minus हो जूगा ठीके जी plus दी जगा ते की हो जूगा minus हो जूगा जिवे आपा section formula दे बिच internal external कर दिया बिलकुल in that way similarly same उसे trick नाल हो रहे है जारा काम ठीके ते तुसी अराम ना लेहे जड़े questions नहीं हो स्वाला कर सक देओ ठीक है clear है but यह ता चलो properly theoretical method सीगा के MA MA कड़ो तो थोड़ेकोल कोशन हो जूगा हुण मैं तो हानू एक example दे रही है ते तो हानू एक दस रही है कि तुसी इनना लंबा चोड़ा method अपलाई ही नहीं करना पहला चेक करना फिर formula अपलाई करना फिर होनू स्वालाफ करना इनना आइम अपने गोल कित्य है यह पेकपर देवेच ता हुण मैं तो हानू क्या रही है कि जीकर तो हानू एक circle equation देती कोई भी मालो एक circle equation देती और दूसरी ता हानू दूसरे circle equation देती रेंडमली कुछ भी देता ठीक है कुछ भी equation देती हुई है ता हुण इसकेस दे वेच तहानू चार पॉइंट्स देते होंगे विद दस्सो इनना दा काट है तो है अमाइग विद रात चार पॉइंट्स दस्कुर्ण आता ह्भी दोऑ इसे कारा आपन ऑप्शन ही करने करने आपना टाइम से पिछे क्यों दस्या तेकल सेपैरब दोगर वेच्यम बेना थी चहांदे दोड़ सोनीर Am I right? तो जो दो भी कोई कोश्चन अन्द है तो उनू हमेशा बाई अप्शिन करो जिस दे वेच तुसी पॉइंट अनु चोखो सर्कल दे वेच पोट करो दोना दे वेचे सेटिस्फाई होगा तो हडा अन्षो तो हानू मिल जूगा Next one चलते हैं जी अगले टोपिक दे उपर Next one is known as Radical Axis This is important too एदे वेच अच्छे खासी कोश्चन तानू देखानू मिल जानगे Now the thing is एद Radical Axis हुंदा की है हुण मान लो एक सर्कल है ठीक है जी ए मेरे कोल दूसरा सर्कल है मेनू एमे करके दो सर्कल दिते होई ने क्लियर है दोबारा बोल रही है कि मेनू की कुदे दो सर्कल दिते होई ने रहे हैं एदी वेच मेरे कोले कोईrene एमेदी एक लाइन है कि इस लाइन दी उपर मैं कोई वी पॉइंट लेला तो जोदो उस पॉइंट तो में दोनों सरकल से टेंजेंट खिच दियां, दबारा सुनू, एमें दी कोई लाइन है, जिदे उपर मैं कोई भी पॉइंट लेला है, और जोदो उस पॉइंट तो मैं दोनों सरकल से उपर टेंजेंट खिच दियां, तो एनना जड़ी टेंजेंट सी लेंथ है, that will be equal, लेंथ जड़ी लेंथ है, और हमेशा इकुल होएगी, और एमें दे सारे पॉइंट्स नू मिला के जड़ी लाइन बन दी है, उसनू अपा की बोल देया, that is known as radical axis, ठीके जी, radical axis की हुंदिया ने समझ आ गया सारे अनू, किसे नू नहीं आया ता पुछ लियो, कमेंट सेक्शन दे ठीके है, और एक मेंने कमेंट आया है, कि अगर कोई डाउट होएदे की में पुछने, you can message me on telegram, ठीके है, टेलग्राम देवेच मेंने पार्सनली मैसेज करके आपने डाउट्स पूछ सकते हूं, इस तो इलावा एक गुरूप भी बनेया हुया है, जड़ा की जिदे वेच एक चीसता clear है कि मेंने 2 lorsqu ने, तहँ एक वे एक्वेशन वे कीदी होएगी, दो सरकल ने होएगी, X स्कियर, प्लस Y स्कियर, प्लस 2 G1, X, ठीके झी, 2 F1, Y, and C1, एक मेने सरकल धी एक्वेशन मिलगी, दूसरे सरकल धी कुछ ना कुछ होएगी, क्योंकि मेरकोल 2 सरकल ने, हाना पिछ्छे तो सी graph देविच देख्खे ही हो ना जो मैता होनों graphically समझजान हिकोशिश किती है कि मिरकोल 2 circles ने ता मिरकोल 2 circles He cookie हे गी है और न दोनों तो मिननी की करनी है Radical x धी equation करनी है तो बहुत जाला easy है कि वे है धेज त ये 2 g1 minus g2x and 2 f1 minus f2y and c1-c2, how easy this is, in simple words you can say, के मिन्ने की किता, s1-s2 करता, s1 दा मतलब the first equation, and s2 दा मतलब की हो गया मेरेकोल, second equation होगी, और मिन्ने दोना नू माइनस करता, और दोना नू माइनस करके, equals to की दे राखले है, 0 दे, अच्छा, ठीक है, अनू कुछ-कुछ ता समझ आ गया, अच्छा, एद एक होर तरीका में था, अनू दास दिया, जेकर तो हाड डेकोल, s1 is equals to s2 आ जानदा है, it means, oh, radical axis है, क्योंकि जड़ी आवल equation है, ओ, यही ता कह रही है, का s1 is equals to s2 होगा, मैं s1 दे s2 की होंदा है, s1 होंदा है, जो नो तुसी equation of circle दे, which point नो put कर देने हो, s2 होएगा, जो तुसी second circle equation दे, which point नो put कर दोंगे, मतलब, sometime कहा नो के दित्ता होंदा है, point given होंदा है, क्या, हाँ जी दुसो, कि इस point तो खिचियां हों, यहाँ, टेंजन्स नहीं, और रेडिकल एक्सिस ते होंदा है, यहाँ, तुसी easily s1 काट सकते हो, s2 काट सकते हो, जेकर दोनों एक कोल आ जानदा ने, तो तुसी कहोंगे, yes, रेडिकल एक्सिस ते होंदा है, otherwise you can say, कि नहीं होंदा है, ठीक है, clear है, हुन जेकर मैं तहानों कावा, कि मेरे कोल ने, दो सरकल ने, एक सरकल है, यह एक सरकल है, ठीक है, इस सरकल दे, उरेज कोई पॉइंट होगा, that is 1 and 2, हुन मैं इस पॉइंट तो टेंजन्ट खिच रही है, ठीक है, दोनों सरकल ते में ने टेंजन्ट खिच थी, हुन मैंनों एक आल दसो, कि जेडी में थोट एंजन्ट खिच रही है, क्यों हो इक्वल डिस्टेंस ते होगी है, मतलब दोना दे लेंथ सेम होगी, डिस्टेंस सेम होगा, के नहीं, जा फिर की हो रेडिकल एक्सिस दे उपर है पॉइंट होगा, या नहीं होगा, दोना दे मतलब सेमने वर्रिंग डिफरेंट है, तवह, होण एदा मतलब की है, मैं इस पॉइंट नहीं, 1st equation दे circle च श पूट करके, S1 कड़ लांगी, इस पॉइंट नहीं 2nd circle दे equation च पूट करके, S2 कड़ लांगी, और चेक करांगी कि दोनू equal है गे नहीं, if yes, ता मतलब अपने को रेडिकल एक्सिस है कि नहीं और अगर अगर आमें ता कोश्चिन ना के ता हानू रेडिकल एक्सिस फाइंड करानू क्या जान्दा है ता ओदली ता जी अपाई है कारी चुक्क है प्रॉपर एक फॉर्मुला प्रॉपर एक शाल देएंड कि मैंनो दसो डायरेक्टर सर्कल क्या हुं दै हान्दी जल्दी जल्दी आंसर करो सारे साथि कि डाइरेक्टर सर्कल की हुंद है, कोमेंट सेक्षन देविछ दास्तो, डाइरेक्टर सर्कल की हुंद है, जो तो मैं कहा रही है, कि एक सर्कल है, ठीक है जी, सर्कल दे बाहर कोई भी पॉइंट बाने रहे है, यह मिल्कुल एक सर्कल है, इस सर्कल तो मैंने की कित्ती टेंज खिटची ठीक है रुको आप थोड़ी कोशिच कर दिया है सही बना दिया अगर बंद आता हाँ जी एदे तो में ने ओहो इस इस इसर्कल ठीक है जी एफ भी ऐप ही ट ही ठीक ड्री एफ ही 90 डिडिक्र ते कट का रहे है तो सबस्क है किर्दो कि नहीं करते कि इन्फिनाइट में ने पॉइंट्स माद जानगे और जब इनना सारे पॉइंट्स नो मिला दिये और एक अनदर सर्कल बढे उनू अपा की बोल दिया डिरेक्टर सर्कल बोल दिया समझ आ गया समझ आ गया हुएगा सारे आनू यह कर मैं सावोनों पुछा के डेरेक्टर सर्कल दी एक्वेशन की हूंडी है तो बोग सोख है देखो आपने एको इसा एक्वेशन की सी X² plus Y² is equals to R² और जो मैंता हानु कमा के डेरेक्टर सर्कल की इक्वेशन की है तो से कहोंगे X² plus Y² is equals to 2R² how easy this is अगर तो हाट एकोल equation of circle है x square plus y square is equals to 4 तो हाट एकोल director circle equation की होएगी x square plus y square is equals to 8 am I right or wrong clear है director circle काफी simple जी चीज है easy चीज है उमीद है समझ आगी होगी उस तो बाद अगी गाल कार दिया जी code of contact दी code of contact हाँ जी ता code of contact की होंद है code of contact दीवेचे सबते पहला थे समझना जरूरी है कि एनों find out के में करना है क्योंकि जीकर code of contact पता लग गया तक ये था होड कोश्यन भी बांद है that is midpoint of code of contact हाँ ता और भी आपा देखांगे हुन code of contact है कि एक circle है इसे circle तो मेरे कुल दो ख मेरे को तेंजेंट जाए तो ये जiauरो एक टेंजेंट है घक है ठीक है चलो ठीक है हुन tangent हो थी टेंजेंट है है एक प्रोपर एक प्रींटें काट कर आघ का दिया है कोई भी सर कला वाल Alsone भी एफचेयन ये ज ज़िपर पटेंजेंट जाए ज़िउनक्स फिला देनिया तो मेरी कोल मिलनू नजर आ रहे है एक प्रोपर सिद्धी साधी लाइन नजर आ रहे है और उस लाइन नो ही आपकी बोल देया कोड ओफ कंटेक्ट बोल देया इस नोवन अस कोड ओफ कंटेक्ट होने नो फाइंड आउट की में करने हाँ की में आप ऐसनु फाइंड आउट कार सक रहे है बहुँ सोखा जात रिक्क है सब्तो पहली गालता तो हानू ए वला पॉइंट देट इस एक्स वान वाइबन दित् जीरो ए मिलकोल सर्कल होएगा एंड थींग इस के मिलकोल एक कोड ओफ कंटेक्ट ओ सरी पॉइंट केड़ा होएगा देट इस एक्स वान आड यवन इस पॉइंट नो जोदो मैं सर्कल देविछ पुट करांगी ता इट इस वेरी कंप्लेटली क्लियर के मिलकोल की इस इकल्स टू जीरो कोड ओफ कंटेक्ट काफी सिंपल है जीवें तुसी एक्वेशन ओफ टिंजन काट देओ ओ ही तो हर्डिकोल कोड ओफ कंटेक्ट दीवी एक्वेशन है वेरी वेरी इजी एंड सिंपल हुन ती इस इकल्स टू जीरो के दा मतलब की हो गया देट इस ए देखो याद होएगी अगर तुसी क्लासिस अच्छे तरीक्य ना लगाई याणे ता याद होगी तो हानो एक्वेशन ता टी इस इकोल टो जीरो इस अलसो तो हाड़ी हेल्प करेगी कोड़ ओफ कॉंडेक्ट फाइंड कर देविच क्यों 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 पॉइंट करोंगे और तुसी यह वला पॉइंट पॉट करोंगे जो कि आउट अफ दी सर्कल बाहर एं सर्कल दे ठीक है ता उस केस दे वेच में तो हाड़ी को सेम एक्वेशन है क्यों कि पॉइंट करें दा मेथट बिलकुल सेम है जिवे तुसी टेंजन नू फाइंड आउट करते ह दांज भाइं सर्कल देता सकले देकि को लिए अट बीजन्ट थी इक पॉइंट की होईगी इन दाट केस यू विल से के T is equals to S1, हुन T दा मतलब की है, आप पानु चार है आनु चंगी तरह पता है, T दा मतलब हुन्द है, X, X1 plus Y, Y1 minus जिन्ना भी रेडियस है गह, और S1 दा मतलब हुन्द है, जो भी तो हड़े को सर्कल दी एक्वेशन है, हुन सर्कल दी एक्वेशन म माइनस A स्क्यार, 16 किता, ता मेरे कोल की आ गया, X, X1, Y, Y1 minus X1 स्क्यार, minus Y1 स्क्यार is equals to 0, मतलब this is the way, जे कर दा हानु मिड़ पॉइंट दिता हुए है, और तो से कौर्दी एक्वेशन पाइंड आउट करनी है, ता simply T is equal to S1, हुन T की है ता हानु समझ आ गया, S1 की है ता हड़ी हल्प करांगे, ठीक है, एन्नी लंबी एक्वेशन फाइंड करना मुश्किल है, बट T is equal to S1 is very easy, याद रखना भी, ठीक है, अगे चाल दिया, अगे अगे अगर आपा गल करिये, last but not the least, important भी कह सक दियो, orthogonal circles, इस तो बास circle तो हड़ा complete है जी, orthogonal circles, हान जी, orthogonal circles की हुन आपस दे वेच, इंटरसेक्ट होरे ने, 90 डिगरी दे अंगल ते, now the question is, मैम, दो सर्कल आपस दे वेच, 90 डिगरी दे अंगल कि में बना सकते ने, हुन ए दे वेच C1 है, ये मेरे को second point है, C2, और मैं देख रही है है, दोनों इस point दे उपर की होरे ने, इंटरसेक्ट होरे जिनन उमें सेंटर देनाल मिला देनी है, चलो, ठीक है, ता मतलब एहे जेडा एंगल बन रहे है, अगर एहे एंगल 90 डिगरी दे है, ता अपा बोल दे हां, जी, दो सर्कल्स की ने, और्थो गोनल सर्कल्स ने, क्योंकि और्थो गोनल इट इस, ऑल्सो दे सीमिलर टु पर और्थो गोनल सर्कल्स ने, अगर अगे गल करिये, कि सानु की वे पता लगूगा, भी दो सर्कल्स आपस देवेच और्थो गोनल ने, ता हुन देखो, जेकर पहली गल, तो तुसे कोई भी एंगल फाइंड करने है, क्योंकि जुरूरी नी भी और्थो गोनल ही हून, मैं त C1, C2 दा जिनना भी डिस्टेंस है, उस दा स्केर, डिवाइड बाए, 2, R1, R2, ता दिस दा वे, कि तुसी दो सर्कल्स दे वेचला, एंगल फाइंड आउट कर सकते हून, अगल ही 90 डिकरी दा बान रहा होगे, फिर मतलब तो हाटे कैम दा की है, कि तो हाटे कुल ही और्थ जेड़ा स्केरिंग एड एड़िग है, ता इस इकोल स्केर दा स्केर, जो रहा हो तो हाटे को एंगल 90 डिकरी बाट जानने है, मतलब और्थोगोनल बाट जानने, ठीक है, हुन जेकर तुसे कोँगे मैं ता हानू सेंटर कड़ना पोगा, सानू ओ कड़ना पोगा, जेकर सा सोखे तरिके दिनाल, मतलब छेती-छेती कोश्टन नो स्वालाफ करने है, तक कि वे चेक कार सकते हो भी तो हाटे सर्कल्स ओर्थोगोनल हैगे ने, यह नहीं हैगे, ता इस ते विच देखो जी, प्लस D2 विच इकोल स्टू 0 ता तुसे कुछ नी, 2G1, G2, प्लस 2, F1, F2, it should be equals to D1 plus D2, this is the way to check the circles ओर्थोगोनल हैगे ने, यह नहीं हैगे, अगर इकोल होनगे ता ओर्थोगोनल होनगे, अगर इकोल नहीं होनगे, ता ओर्थोगोनल नहीं होनगे, I hope clear होएगा, एदे नाल थाड़ा सर्कल कंप्लीट होंदा है, अगर सर्कल कंप्लीट होंदा है, अगर पैराबोला दे नाल रेक्टेट, काफी चिज़ा अपा अल्रड़ी काचुके सी, यह ही अपना सर्कल दा टोपिक, सर्कल दा टोपिक अपना कंप्लीट हो गया, अगर अपा डिस्कूस करन जा रहे हैं, पैराबोला दा टोपिक, कोशिश कर दे आँ पैराबोला दे ट हाँ जी, पैराबोला दे विच की कुशिट पैंडेंग आपना, पैराबोला दे विच अपने अज पढ़नी है, टेंजेट, फिर अपा पढ़ाँगे पैराबोला दे विच नॉर्मल, फिर अपा पढ़ाँगे जी, सबनॉर्मल, आड अल्सो सब टेंजेट, होड़े और तो होडा पैरा बोला भी कम्प्लीट हो चुक अचुक अच्छोय का इस सानारी एस नालनाल हीकोईशन लिख देनी यह कि जय्रहात Luigi a और मैंने रॉय थैंडे पैरा मुहन पारा बोला बनाया वा अच्छोय वांदिंगाई वInter एक स्केसदेकों सेम फीछ चीज़ लगोगी किते भी कुछ भी डिफरेंट नहीं लगोगा हुँँ टेंजेंट मेरकोल की है जो तो एथ हुँ पैरा बोला तो एक पॉइंट दियो पर टच करके एक लाइन जा रही है फोर एक्जांपल एए पॉइंट दे उपर टच करके जा रही है तो हो मेरे कुल की होईगी टेंचेंट होईगी हुण ए तसा नो समझ आ गया कि एक पॉइंट ते टच करने वाली लाइन नो आपपा टेंचेंट बोल दिया ओ इस तरिके नल नजर आओगी तो हुण अपने को पॉइंट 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 इस यहाफ नो आइ रखलेंडे सी इसेम वे वे याइ उसिंग यहर कि आपने को ले टी इस इकल टो जीरो हुएगा और आम नाल एक्वेशन अपा फांपा फांपा करलांगे के वे तो हड़को प्राबोल एक्वेशन किया याज याज इकल इस तो 4AX मिल्स तो से य य बदा इस इस इकल्स तो 4AX प्लस X1 बाय टू तो एचेट हैंगी यह इस इस इकलेशन फांप पेराबोल है यह यह इसी है डीर है चलो हूँड आपका गाल कर ले नहाँ नॉर्मल दी नहीं नॉर्मल की हुन दा है चलो ए मेरकोल ऑक्सिस है ए मे पॉइंट दे उपर X1, Y1 पॉइंट दे उपर कट का रही है और दिस इस पॉइंट टी जोदो मिनने एथ हूँ एक 90 डिग्री दे अंगल बना दिता इस प्रोपली 90 डिग्री दे अंगल ता मेरेको लेक नमा पॉइंट मिल जाम है ता जिकर तुसी है कहों कि जेडी अन है उस हाड़े को नॉर्मल है दा कोश्चन इस मैं आप इसनी एक्वेशन की भी फाइंड करनी है ता होड़ो अभी आपा देखले निया होड़ो था नू सारे नू पता है के जेडी एक्वेशन ऑफ टेंजेंट आपा कड़ी सी ओ केड़ी कड़ी सी Y1 विच इकुल्स टू 4A X प् काड़ी के दो तुसे कोँगे ठीक है जी जी अपनी हेल्प करोगी नॉर्मल दी एक्वेशन नू भी फाइंड करन देवेच ठीक है क्योंकि जी अपनी को लिए टेंजेंट दी जो दो उस दो आपार रेसीप्रोकल करके माइनस लगा देने आ ता ओहो की दी दी बांजान द ता हुण एही क्रंट ली के दी डी स्लोप आगी मेरेको नॉर्मल दी डी स्लोप आगी पॉइंट मेरेको है गई है एक्स वाइवन ता हुड एन दोना दी हल्प देनाल मैं क्वेशन ओफ नॉर्मल भी काड़ सकतियां मतलब जो मेरेको लेट थे ए एन बानर्या सी उस दी ए तक कि भी निकलेगी y-y1 विच इकल दू लॉप स्लोप मिनिह हुड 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 हाँ इंटु x-x1 तर कदे भी आवले फोर्मुलेना याद कर रो हमेशा है अशेशन मेरत लाय करो कि रटा यूपर लागी लोडनी कि हांजी नॉर्मल दू स्लोप य-1 हुड हुड है नहीं तो परदे में नहीं सही बाड़गा ठीक है तो कॉंसेप्ट रू समझने चलो ठीक है जी सामझ आ गया होड़ा असी गल कर दिया सब टेंजेंट दी ते सब नॉर्मल दी ता सब तो पला पा गल कर लेने हैं सब टेंजेंट दी मैं थे तो हानू टी के ऐसी इत्ते एक ऐसी और उस दोबारा पाड़ेकर नॉर्मल भी बना ले या सी सारा कुछ आपा अल्ड़ेडी डान करी बैठेया दुछिंगे इस क्या अपनी को सब टेंजेंट की है मैं ता हानू क्या शेड़ो ता जेडी तो हाड़ेकोल टी ए आवली मैं हाटेकोले कोई वी एंगल लेलो जी लेलो ता इदी शेड़ो प्रोपर बनारी है न चेटएव प्रोजेक्शान फोजेक्शन ऑफ टेंजेंट जा प्रोजेक्शन ओफ टी ए ता एही जडी प्रोजेक्शन है इसनु आपा की बोल दिया सब टेंजेंट बोल दिया समझ जो तो प्रोपर इक नाइंट इके एंगल खिचे तो उधी शेड़ दा मेनू प्रोपर ली पता लागे कि एथि तक बनेगी निता पानू आणू आण इसी शेड़ू कि इते तक बनेगी तो मैं को की होएगी सब टेंजेट होएगी चलो हुने सब्टेंजन फाइंड आउट के में करनी है तो सी आप सोचके देखो कि जिकर एहे मेरे कुल जेड़ा पैरा बोला है ओ वाइस्केर इस इकोल्स टू फोरे एक्स है मतलब एहे जेड़ी एक्सिज है यह मेरे कुल एक्स एक्सिज है हम आ राइट और रांग सही बोल सब्सक्राइब है यह देवेच एक्सिज वैल्यू तो होगी पर एदेवेच वाइदी वैल्यू नहीं होगी तो कोश्चन इस सानू के में पता लगूगा भी एक्सिज वी वैल्यू केड़ी है देखो आप पूरी लाइन दी एक्वेशन मेंनू अल्रेडी पता है मैंने हे लाइन दी एक्वेशन हुणी हुणी थोड़े सामने कड़ के दिखा इसी y y1 2a x plus x1 कड़ के दिखा इसी नहीं equation of tangent equation of tangent दे विच मेंनू पता है कि y is equal to 0 है क्योंकि मैं आवला point कड रही है t point कड रही हो ठीक है तो y is equal to 0 है तो मैंने t point कड लिया t point कड आगे y is equal to 0 करांगे तो मैंने कोल किनना आ जोगा logic कर लेने t point मैंने कोल किनना आजेगा y y1 which is equal to 2a x plus x1 y1 दी value 0 है x1 दी value काड लेने है 0 is equal to 2a x plus x1 आए थोट निकल गया x value मैंने कोल माइनस x1 आगे ता मतलब एहे point मैंने कोल माइनस x1 है तर जड़ा मैंने x1 लिखिया सी that is also wrong minus x1 आणा सी ठीक है x1 y1 दी value 0 है और दी बिल्कुल समने वली जड़ी value हो तो x1 दी होएगी होएगी am i right or wrong ता इथे जड़ा x1 y1 होएगी एक पॉइंट मैंने है दूसरा point मैंने ही x1 0 है तो जो तो दो दो पॉइंट ने लगदा तुसी equation of line नहीं काड़ सकते दो तो अरामनाल equation of line काड़ सकते हो ते ओ ही तो होएगी equation of sub tangent होएगी ठीक है अज़ा मैं तो हानू कमा कि जड़ी gn उसनों अपा की बोल दिया सब नॉर्मल बोल दिया तो कोई डिसेगरी ता नहीं होएगा तो reason behind क्योंकि sub normal भी की हुँदी है जी normal दी projection हुँदी है जड़ा normal है ओके ड़ै am, am दी projection की बने रही है gn समझ रही हूँ ता हुँद ए दी जड़ी projection है उही मिलकुल की होएगी sub normal होएगी तो जड़ा gn है this is known as sub normal और sub normal के वें find करना है दस हुगा कोई मिननू anybody sub normal दे वेच भी तुसी ओही काम करना है जी पॉइंट थोड़ेकोल है गया x1 ते 0 और n पॉइंट आपका देख लेने यावी किन आएगा देखो y तायदे वेच जीरो यह है x दी जड़ी वेल्यू होएगी ओ होएगी 2a प्लस x1 चीक है अराम ना तुसे काड़े सकते हो कोई यह दे विच दो रहाए नहीं है कि वे कड़ांगे तुसी आपपे सोच के देखो normal equation में तो कड़वा आई सी न के इत्थो तो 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 त अर्मल दी क्वेशन आजोगी नॉर्मल दी क्वेशन दे विच वाई नू जीरो पुट करो तो अराम ना तुसी एक्स दी वेल्यू आजोगी अराम ना ठीक है तो एन डीपली जान्दी लोड़ दिये में तहां उन जस्चे समझा आन्दी कोशिश कारिया तुसी याद भी कि तो हाडे को ने एन पॉइंट आगया जी पॉइंट आगया ति अराम ना तुसी एक्वेशन आफ सबनॉर्मल भी कर सकते हों अगरी और नॉट समझ गे सारे स्चिल किसे नूँ किते भी डाउट है गया तो तुसी पोच सकते हो और दबारा जरूर देख लिए एक बार इ सकते हैं कि पाई नहीं कि दुझे रहे जीकर इलिप्स अच्छे त्रीके ना समझ आ गया था है प्रों बोला भी बहुत अच्छे त्रीके ना समझ आ जोगा ठीक है तो एनना नूँ कवर करांगे फिर ओवरोल एक कंक्ल्यूजन जा कर दे होए चेप्टर नों कंप्लीट कर तेक्स पो बाची आन शेयर जरूर गार्दियो मेक्सिमाम तेक केर